Hello students and welcome back to the next chapter. In this chapter हम ये सब देखेंगे कि किस तरह से हम एक कोई वेरिएबल बनाते हैं तो उसका स्कोप क्या है। तो इस चैप्टर में हमने ये समझना है कि जो वेरिएबल्स का है, अब अगर अपने वेरिएबल्स में थोड़ी सी भी परेशानी आपको आ रही है तो हमने एक वेरिएबल्स पे पिछला जो ट्यूटोरियल बनाया है वो हमने दिया है। कोई भी आपको परेशानी है एक बार जस्ट उसको एक बार रीड करिए, वेरिएबल्स का कॉन्सेप्ट मैं एक बार रिवाइज भी करूँगी क्विकली। बट यहाँ पे इस चैप्टर में हमने मेन ये डिस्कस करना है कि जो हमारे वेरिएबल्स हैं उनका क्या स्कोप रहता है। उससे पहले सबसे पहले देख लेते हैं कि वेरिएबल है क्या। हमने डिस्कस किया था कि वेरिएबल एक ऐसी वैल्यू है जिसकी वैल्यू जो चेंज हो सकती है, एक ऐसी एक ऐसी फील्ड है जिसकी वैल्यू चेंज हो सकती है। तो ये जो हमारा local variable है ये कभी किसी फंक्शन में हो सकता है या ये local variable हमारा फंक्शन के बाहर हो सकता है, किसी क्लास के अंदर हो सकता है। तो ये इसकी जो पोजीशन है वो काफ़ी मैटर करती है, ये कहाँ पे है। तो आइए हम इसका स्कोप लिख लेते हैं। मैं आप नो, आ, मैंने आपसे रिक्वेस्ट किया था कि इस ट्यूटोरियल्स के साथ आप एक नोटबुक ज़रूर लगाएं, उसमें आप लिखें कि क्या-क्या हम आपको नोट्स दे रहे हैं। तो यहाँ पे जो हमारा स्कोप है सबसे पहले है कि जो आपका वेरिएबल है वो इनसाइड अ फंक्शन हो सकता है, या फिर आपका जो वेरिएबल है वो विद इन द पैरामीटर्स हो सकता है फंक्शन के, एज अ फंक्शन की जो डेफिनेशन है उसके अंदर भी हो सकता है। और तीसरी जगह हमारे पास जो वेरिएबल हो सकता है वो हो सकता है आउटसाइड द फंक्शन। जब हम बात करते हैं आउटसाइड द फंक्शन तो that is called as global function और global variable. उसे हम global variable का नाम इसलिए देते हैं कि वो फंक्शन के बाहर है। तो इसका बड़ा सिंपल सा तरीका है याद रखने का कि अगर मान लीजिए ये आपके फंक्शन की बॉडी है, इस फंक्शन के बॉडी के जो अंदर जो वैल्यूज़ हम दे रहे हैं, जो भी वेरिएबल दे रहे हैं, उसको हम local variable कहेंगे, बट यही अगर जो बाहर है उसको हम नाम देंगे ग्लोबल। तो इस तरह से हमारे लोकल या जो global variables हैं वो बनते हैं, हम उन्हें डिफाइन करते हैं। तो हमने कुछ प्रोग्राम्स बनाने हैं उनको देखने के लिए कि किस तरह से हमारे local variables बनते हैं। तो जो पहला हम प्रोग्राम बनाएंगे उसमें हम लोग, ये हम आपको जो एडिटर है उस पर भी करके दिखाएंगे, बट ये हमारा एक क्विक सा स्केलेटन है कोड का। ये जैसे मेरा एक मेन मेथड है, इसमें हम वेरिएबल बनाएंगे ए कॉमा बी और हमने एक वेरिएबल दे दिया सी। अब जो भी चेंज आप इस वेरिएबल को यहाँ पे करेंगे वो इसी इसी फंक्शन के अंदर वो चेंज रहेगा। It is always said that, English में बोला जाता है कि life of a local variable is always within the function it is defined. जिस फंक्शन में इसे डिफाइन किया गया है वहीं पे ही ये रहेगा। इसके बाहर अगर आप आके local variable को यूज़ करने की कोशिश करोगे तो वो वेरिएबल आपका कभी यूज़ नहीं होगा। होगा तो पर जो भी आपने उसमें फंक्शन में उसकी वैल्यूज़ चेंज की हैं, वो जो उसकी जो सीमित होने की जो क्षमता है वो उसी के अंदर रहेगा, वो बाहर आके कोई चेंज नहीं होगा। तो मान लीजिए यहाँ पे मैंने ए की वैल्यू थी ज़ीरो, पर मैंने ए की वैल्यू को कर दिया टेन विद इन द फंक्शन। बाहर इस फंक्शन के किसी को नहीं पता कि ये local variable के अंदर क्या चेंज हो रहा है, क्या वैल्यू है इसकी, इट इज़ नॉट एक्सेसिबल। तो आइए एक प्रोग्राम बनाते हैं। अम, जैसे मैंने आपको रेकमेंड किया था कि बहुत सारे एडिटर्स मिल जाते हैं, अवेलेबल हैं बहुत सारे एडिटर्स। हम लोगों ने ऑनलाइन एडिटर्स यूज़ किया है, बट आप डिफरेंट कंपाइलर्स यूज़ कर सकते हो, एक्लिप्स यूज़ कर सकते हो, विजुअल सी यूज़ कर सकते हो। तो बहुत सारे इस तरह के हमारे एडिटर्स हैं जो अवेलेबल होते हैं, जो आप मतलब यूज़ कर सकते हैं। तो, अ, उसका इतना फ़र्क नहीं है बिकॉज लैंग्वेज तो आपने सेम ही लिखनी है। तो हम एक देख लेते हैं प्रोग्राम बनाकर। यहाँ पे जैसे मैं आपको बता रही थी कि हमने दो वेरिएबल्स लिए हैं, ए और बी। हमेशा ये याद रखना कि आप जब भी कोई वेरिएबल बनाते हो तो सिस्टम में उस वेरिएबल को कोई ना कोई एक मेमोरी ज़रूर मिलती है। सिस्टम को एक वेरिएबल में एक मेमोरी मिलेगी। यहाँ पे हमने ए को दे दिया है टेन, मेरी बी की वैल्यू हमने असाइन कर दी है ट्वेंटी, और एक और वेरिएबल ले लेते हैं सी। अब देखिए जब आपने ये सी लिया, आप इस पे सी पे डायरेक्टली वैल्यू नहीं दे पाओगे, आपको इसको डिक्लेयर करना पड़ेगा इस तरीके से। तो आप यहाँ पे देंगे c is equal to A plus B. अगर आपको थोड़ा सा भी कंफ्यूजन आ रहा है, पिछले ट्यूटोरियल्स में हमने ऑपरेटर्स किए हैं, उसमें आप देख भी सकते हैं। सी आउट सी है हमारा यहाँ पे, और हमने कर दिया इसको रिटर्न ज़ीरो। प्रोग्राम लिखने के बाद हम एक बार रन करके देखेंगे कि कोई इसमें एरर आ रहा है, कोई परेशानी आ रही है, तो एक बार रन करके देखते हैं कि क्या है। अगर एरर है तो हम फिक्स करेंगे। अब आप यहाँ देखो, ये जो फंक्शन है ये हमारे को क्या वैल्यू दे रहा है, थर्टी दे रहा है। तो ये जो वेरिएबल है, अब इसको थोड़ा सा हमें ध्यान से समझना है। ये जो मेरा वेरिएबल है ए और बी है ना, तो ये जो ए और बी मेरा वेरिएबल है और जो सी ये जो मेरा वेरिएबल है, ये तीनों मेरे local variables हैं। They are all local variables. और इन local variables में हम यहाँ पे जो है अपनी कैलकुलेशंस को कर रहे हैं, c is equal to A plus B. और यहाँ पे जब मैं इसको सी आउट सी कर रही हूँ तो जो मेरी वैल्यू है वो प्रिंट हो रही है। local variables क्यों है? क्योंकि ये फंक्शन के अंदर है, ये है। अब एक और प्रोग्राम लिखते हैं। मैं, अ, रिक्वेस्ट करूंगी कि जो भी हम प्रोग्राम बना रहे हैं आप ज़रूर उसे साथ-साथ बनाइए ताकि आपको कॉन्फिडेंस भी आए। ठीक है, एक और काम करते हैं जल्दी से, हम लोग इस प्रोग्राम में कुछ चेंज करेंगे, एक आधा global variable डालेंगे और देखते हैं कि कैसे यूज़ होता है। तो मान लीजिए इस फंक्शन के बाहर मैंने एक वेरिएबल बनाया जी। अब देखिए यहाँ पे हम एक कमेंट डालेंगे और हम बोलेंगे कि ये एक global variable है। global variable कौन सा होता है?
जो हमने फंक्शन के बाहर बनाया है। तो ये हमारा ग्लोबल फंक्शन है, ये मेन के अंदर हमारे पास कुछ है। यहाँ पे हम सी में चेंज करने की जगह जी में चेंज करेंगे ए प्लस बी करके, और सी आउट की वैल्यू हम करेंगे जी। अब एक बार इस प्रोग्राम को पहले रन करते हैं, फिर मैं आपको एक एक करके इसके सारे स्टेप्स भी बताऊंगी। इस प्रोग्राम में क्या हुआ, यहाँ पे जो जी है वो मेरा ग्लोबल है, ये वाले मेरे वेरिएबल्स जो हैं वो local variables हैं। इसमें सी की ज़रूरत नहीं है तो आप सी को रिमूव भी कर सकते हो। तो जो भी local variables की वैल्यू थी वो मैंने जी में प्रिंट किया, जी में डाला और मैंने सी आउट कर दिया जी। अब एक काम करते हैं, इसको हम लोग कट करके यहाँ पे एक सी आउट डालते हैं और इसको प्रोग्राम को रन करते हैं। जैसे ही मैंने इसे रन किया, देखो आपको एक एरर आएगा। क्यों? क्योंकि आप इसको इस तरह से एक्सेस नहीं कर सकते, आप इसे एक्सेस सिर्फ फंक्शन के अंदर से कर सकते हैं। या फिर अगर मैं यहाँ पे अपने जो मेरा बाहर जो local variable ए है उसे भी एक्सेस करने की कोशिश करूँगी, वो भी मुझे एक एरर देगा। हम इसे रन करते हैं, कंपाइलेशन हमारे को एरर दे रहा है, एरर फेल हो रहा है। क्यों? क्योंकि जो हमारा global variable है वो आपको अगर एक्सेस करना है तो आप पहले उसे फंक्शन के बाहर बनाएंगे और फिर उसको आप यूज़ करोगे। तो एक प्रोग्राम में लोकल और ग्लोबल दोनों हो सकते हैं। इस तरह से हमने देखा कि ये हमारे पास ग्लोबल है, ऐसे ही हमारे पास लोकल है। अब इसमें एक और चेंज कर सकते हैं हम लोग, एक और कॉन्सेप्ट समझने के लिए। मान लीजिए मैंने अपने global variable को वैल्यू दे दी 20, और जब मैंने g is equal to twenty value दी, यहाँ पे मैंने मेन में एक और वेरिएबल बनाया है जी। अब ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, देखते हैं इसको ये किस तरह से हमारा एग्जीक्यूट होता है। और यहाँ पे हमने सी आउट जी करके रिटर्न ज़ीरो किया है। अब बड़े ध्यान से देखना है इस प्रोग्राम को। यहाँ पे हमारे पास है int g is equal to twenty, ये मेरा मेन मेथड है। यहाँ पे g is equal to ten लिखा है हमने। ये global variable. अब सबसे पहले ये समझना है कि ये global variable कौन सा है और local variable कौन सा है। तो ये जो g आपका यहाँ पे है, this is a global variable. ये जो g यहाँ पे है ये है local variable. आपकी global variable की वैल्यू क्या है, 20। यहाँ पे जब आपने किया g is equal to ten, ये जो 20 है ये चेंज कर रहे हो आप 10 में। तो अगर मैं अब इसको रन करती हूँ, प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करती हूँ इस प्रोग्राम को, तो आप देखेंगे कि आउटपुट क्या आएगा कि मेरा जो g है, यहाँ पे हमने c काउंट दिया, आई थिंक इसको मैं रिमूव कर देते हैं क्योंकि फंक्शन का नाम है सी आउट। ठीक है, अब हम इसे ट्राई करेंगे। एज वी डिस्कस्ड कि जो जिस फंक्शन का काम है वही करेगा, इसे आप अपर केस लोअर केस देंगे तो भी नहीं चलेगा। तो देखिए यहाँ पे जी जो है मेरा global variable है, उस global variable की वैल्यू मैंने यहाँ पे चेंज कर दी है, उसको मैंने local variable समझ के टेन डाल दिया और जब मैं सी आउट करूँगी तो उसकी वैल्यू हमने चेंज की है। बट अगर आप फंक्शन के बाहर कहीं पे भी एक्सेस करोगे इस जी को, बाहर वाले जी को, तो ये हमेशा ट्वेंटी ही देगा। तो ये हमारा जो ग्लोबल और local variables हैं उनका कॉन्सेप्ट है। जो आपके local variables होते हैं, जब आप उन्हें डिफाइन करते हो तो सिस्टम उन्हें इनिशियलाइज नहीं करेगा, सिस्टम उन्हें वैल्यूज़ नहीं देगा, आपको इनिशियलाइज करना होगा। बट अगर यही आपका global variable है, सिस्टम उसको बाय डिफ़ॉल्ट एक वैल्यू भी देता है। और कौन सी देता है, ये आप एक चार्ट क्विक सा लिख लीजिए। इंटीजर है हमारा सबसे पहले, अगर इंटीजर है तो बाय डिफ़ॉल्ट ज़ीरो देगा वो उसको, कैरेक्टर है तो स्लैश ज़ीरो देगा। फिर इसी तरह से हमारे पास अगर वो फ्लोट है तो वो ज़ीरो ही देगा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नहीं देगा, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। डबल के लिए भी ज़ीरो देगा। और मान लीजिए हमने पॉइंटर के तरह का अगर एक बनाया है तो ये हमें एक नल देगा। तो कहने का मतलब ये है कि अगर मैं इस जी को वैल्यू कोई भी नहीं दूं, I do not give the value to the g at all, तो उस केस में इस जी को वैल्यू बाय डिफ़ॉल्ट मिल जाएगी ज़ीरो। बट अगर इस जी को आपने वैल्यू नहीं दी तो आपको ये एरर देगा। तो ये है हमारा लोकल और global variables का कॉन्सेप्ट। हम एक बड़ा क्विकली सा एक काम करते हैं, एक रिकैप सा ले लेते हैं ताकि हमें समझ में आए कि हमने इस ट्यूटोरियल में क्या पढ़ा है। तो इस ट्यूटोरियल में हमने ये देखा कि हमारे पास एक local variable है, एक global variable है। लोकल और global variables में जो फंक्शन के बाहर बनता है वो आपका global variable होता है। उसकी वैल्यू अगर आप अपना जो मेन फंक्शन है उसमें चेंज भी करोगे तो भी उसकी जो इनर वैल्यू है वो इनर मेथड में तो चेंज होगी, बट आप अगर उसे फिर फंक्शन के बाहर से एक्सेस करोगे तो ग्लोबल वैल्यू जो होगी वो ट्वेंटी इस केस में ही प्रिंट होगी। लोकल और वेरिएबल्स और लोकल और global variables आपके बिल्कुल सेम नाम से हो सकते हैं। इस, इस मॉड्यूल को प्रैक्टिस करने के लिए जो आपके साथ मैंने प्रोग्राम्स लिखे हैं उसे एक बार लिखिए, उसे रन करिए, देखिए इसका आउटपुट क्या है। आई होप लोकल और global variable का कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है। कोई डाउट है तो आप इस ट्यूटोरियल को दोबारा से देखिए। धन्यवाद। Take care, good bye.